हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KI RASOI में। आज मैं लेकर आई हूँ एक और स्नैक्स की recipe. तो फ्रेंड्स, मेरी ये स्नैक्स की recipe आप सभी को अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को फुल वॉच करें। और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो चलिए हम देख लेते हैं स्नैक्स को कैसे बनाते हैं। तो उससे पहले यहाँ पर देख सकते हैं टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। तो चलिए देख लेते हैं इस स्नैक्स को कैसे बनाते हैं। तो स्नैक्स को बनाने के लिए हमने ले लिया है यहाँ पर आलू। तो यहाँ पर मैंने तीन आलू लिए हैं और आलू को बॉईल करके लेना है, कच्ची आलू नहीं लेना है। तो आलू को मैंने बॉईल कर लिया है और इसको हमें मैश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो मैशर से मैश कर सकते हैं या फोक की सहायता से इसी तरह इसको मैश कर लें। तो इसी तरह से हमने इसको बढ़िया बारीक बारीक इसको मैश कर लिया है। तो मैशर से बहुत ही आसानी से हो जाता है और फोक से भी बहुत ही आसानी से ये हो जाएगा, ऐसा नहीं है इसमें कि होगा नहीं, बहुत ही बढ़िया बारीक बिल्कुल हो जाता है इससे भी। तो हमने डाल दिया है इसमें लगभग दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई और हम डालेंगे इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और हम डालेंगे इसमें लगभग आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और हम डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा चम्मच डाला है मैंने इसमें गरम मसाला। तो फ्रेंड्स, आपको जो जो मसाले पसंद हैं आप वो डाल सकते हैं इसमें। तो मैंने बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं, बस इतना ही। और इसको बढ़िया से फिर से मिक्स कर देते हैं ताकि जो मसाले हैं वो बढ़िया आलू में मिक्स हो जाए बराबर। तो इसी तरह हम बढ़िया से इसको चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें हरी धनिया बारीक कटी हुई, तो इसको भी हम मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए इस तरीके से ये स्नैक्स, सच में बहुत ही आसान है बनाना और खाने में बहुत ही चटपटा और टेस्टी बनता है ये स्नैक्स। तो हमने हरी धनिया को मिक्स कर लिया है। अब हम ले लेंगे यहाँ पर ब्रेड। तो इसको हमने ब्रेड और आलू से बनाया है स्नैक्स को। तो हमने यहाँ पर ले लिया है ब्रेड। आपको जितना बनाना हो कम या ज़्यादा तो अपने अकॉर्डिंग ब्रेड ले लें। तो मैंने यहाँ पर लगभग पाँच से छः ब्रेड ले लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ब्रेड को लेकर हमने जो आलू अभी मैश करके रखा था उस आलू को हमें डालना है, पूरे ब्रेड पर हमें बढ़िया लगा देना है इसको। तो इसी तरह हम पूरी ब्रेड पर बढ़िया फैलाते हुए इस पर बढ़िया लगा देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पूरी आलू को इसी तरह से बढ़िया ब्रेड पर फैलाते हुए बढ़िया से बराबर कर दिया है। और अब हम लगा लेते हैं टोमेटो सॉस। तो इसी तरह हम इसे फोर्क की सहायता से बढ़िया थोड़ा थोड़ा लगा देना है हमें, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसी तरह से बहुत ज़्यादा इस पर नहीं लगाना है, जैसे हम सैंडविच बनाते हैं तो एक ब्रेड पर बराबर हम पूरा लगा देते हैं, ऐसा नहीं, हल्का हल्का ही हमें इस पर लगाना है। और एक और ब्रेड ले लेंगे और उसके ऊपर हम रख के बढ़िया से इसको कवर कर देते हैं। और उसके बाद आप चाहें तो इसको नाइफ़ से काट सकते हैं या ये पिज़्ज़ा कटर है इससे, तो ये बहुत आसानी से कट जाएगा। आप चाहें तो इसको नाइफ़ से काटें या पिज़्ज़ा कटर से। तो इसी तरह से हमें इसको काट लेना है। तो इसमें मोटे या पतले कैसे भी आप स्लाइस काटना चाहें तो अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं। मैंने इसी तरीके से इसे काटा है। आप चाहें तो इसको ट्रायंगल भी काट कर बढ़िया फ्राई कर सकते हैं इसको। तो हमने इसे ऐसे पतले पतले बढ़िया पीसेस में इसको कट कर लिया है। और हमें सारी ब्रेड को इसी तरह से बना लेना है। तो सारी ब्रेड में ऐसे आलू को बढ़िया से भर के और उसको हमें इसी तरह से काट लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारी ब्रेड को इसी तरह से बढ़िया बना लिया है। और अब हम ले लेते हैं यहाँ पर एक कटोरी बेसन। तो हमने एक कटोरी बेसन ले लिया है। इसमें डालेंगे हम नमक। तो इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालना है, क्योंकि आलू में भी मैंने नमक डाला है और यहाँ पर थोड़ा ही नमक डालना है। और हम डालेंगे बहुत थोड़ी सी हल्दी है, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। और हम डाल देंगे यहाँ पर लगभग आधा चम्मच ये लाल मिर्च पाउडर। और हम डालेंगे लगभग आधा चम्मच ही इसमें कुटी हुई लाल मिर्च। और हम डाल देंगे हरी धनिया। तो इसमें इसी तरह से हम बढ़िया से फिर से मिक्स कर लेते हैं। और उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए बढ़िया इसका एक हमें ऐसे घोल बना लेना है। तो इसी तरह हम थोड़ा-थोड़ा पानी, एक बार में सारा पानी नहीं डालना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा ये पतला हो जाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसी तरह से हमें बना लेना है। आप देख सकते हैं थिकनेस, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है इसको। इतना करना है कि बहुत ही आसानी से ये ब्रेड पर लग जाए, एक कोटिंग सी उस पर आ जाए। तो हमने रख दिया है कढ़ाई गैस पर और हमने डाला है इसमें रिफाइंड ऑयल। तो तेल को थोड़ा गर्म होने देते हैं, उसके बाद हम इसमें बेसन में डालकर इसको बढ़िया से और हम इसको फ्राई कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, इसको बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पर भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हाई पर भी नहीं। तो इसको हमें मीडियम करके ही बढ़िया इसको फ्राई कर लेना है। अगर लो पर करेंगे तो बहुत ज़्यादा तेल ऑब्जॉर्ब करेगा और हाई पर करेंगे तो ये बहुत जल्दी जलने लग जाएगा। तो इसको थोड़ा मीडियम और लो करके ही हमें करना है। तो ये बहुत ही आसानी से सच में और बहुत ही आसान तरीका है बनाने का फ्रेंड्स, और आसानी से बढ़िया फ्राई हो जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं टेक्सचर इसका बहुत ही बढ़िया आया है। तो इसी तरीके से हमें बढ़िया ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो हल्का हल्का ये ब्राउन हो गया है, तो थोड़ा सा और इसको हम फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा और कलर आ जाए, बहुत ज़्यादा डार्क भी नहीं करना है, नहीं तो टेस्ट इसका अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करना है इसको, ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसी तरीके से हम निकाल लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है और खाने में बहुत ही चटपटा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए इसी तरीके से ये आलू और ब्रेड का स्नैक्स। और कभी भी सुबह हो या शाम की चाय हो या कभी भी मेहमान आए तो बनाकर खिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.